देखिए यहाँ पर Young's double-slit experiment की बात हो रही है, तो, अ, Young's double-slit experiment में जो हमारी स्क्रीन है उस स्क्रीन पर दो, दोनों ओपनिंग से जो हमारी वेव्स आती है दोनों कंबाइन होती है और दोनों के बीच में अगर फेज़ डिफरेंस, पाथ डिफरेंस पहले हम लैम्डा माने तो इन दोनों के, अ, मिलने से जो इंटेंसिटी बनती है वो के बनती है। फिर अगर ये दोनों ओपनिंग से आने वाली वेव्स किसी दूसरे पॉइंट पर मान लेते मिलती है जहाँ का पाथ डिफरेंस हमें दे रखा है लैम्डा बाई फोर, तो यहाँ पर कितनी इंटेंसिटी होगी ये हमें बताना है। तो हमें ये बात पता है कि जो टोटल इंटेंसिटी होती है, अगर फर्स्ट ओपनिंग से आई वन इंटेंसिटी आ रही है और सेकंड से आई टू, तो ये होती है दोनों intensities I one plus I two. इसके अलावा एक क्रॉस टर्म आएगा two root I one I two cos of phase difference, तो दोनों के बीच में फेज डिफरेंस कितना है वो आएगा। सो फर्स्ट केस में फेज डिफरेंस कितना होगा, लैम्डा पाथ डिफरेंस के अंदर total two pi phase difference होता है। सो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, और अगर दोनों ओपनिंग से इंटेंसिटीज बराबर मानी जाए तो I plus I plus two root I square और कोस ऑफ फेज डिफरेंस हो जाएगा फर्स्ट केस में two pi. Cos of two pi हमारा होता है प्लस वन के इक्वल, तो हमें मिलेगा I plus I plus two I और ये है टोटल फोर आई के इक्वल। सो हमारी जो इसको आई डैश कर देते हैं, यहाँ पर जो इंटेंसिटी हुई वो हुई फोर आई, जो कि हमें दे रखी है के के बराबर। फिर इस पॉइंट की बात करते हैं तो इस पॉइंट पर इंटेंसिटी कितनी हो जानी चाहिए ये हम चेक करते हैं। सो यहाँ पर जो हमारी इंटेंसिटी होगी इसकी वैल्यू होगी I plus I, uh, plus two root I square, यहाँ तक सारी चीज़ें वही है, और फेज़ डिफरेंस जो है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा क्योंकि path difference lambda by four है, तो लैम्डा की जगह आप टू पाई लिख लीजिए तो हमारा फेज़ डिफरेंस आ जाएगा cos of two pi by four. So, uh, four से ये कट जाएगा थ्री टाइम्स, सो हमारा जो पाथ डिफरेंस होगा वो होगा pi by three. So cos of pi by three कितना होता है, cos of sixty degree, so cos of sixty degree is one half, so हमें मिलेगा two I plus two I into half, तो यहाँ होगा, अ, two I plus I which is three I. So इस पॉइंट पर जो इंटेंसिटी आ रही है वो थ्री आई के बराबर आ रही है। सो यहाँ से हम आई की वैल्यू निकाल सकते हैं which is के बाई फोर। अगर हम यहाँ लिख दें तो हमें मिलेगा थ्री के बाई फोर।